दो लाइन भी खींच सकते हैं, दो लाइन खींच सकते हैं, ठीक है। ऐसे आप खींच लेंगे एक अच्छा सा हाशिया, इससे कॉपी की सुंदरता बढ़ती है। अब चलते हैं, हम आपको लिखने का तरीका बताते हैं। जैसा कि आप पेपर देख रहे हैं, पेपर में लिखा है खंड का, तो आपको खंड का भी डाल देना। पेपर में खंड का लिखा है, आप खंड का डालेंगे, ठीक है। और खंड का डालने के बाद क्या करना है, आपको सिंपल सा डाल लेना है प्रश्नोत्तर नंबर एक, एक दो तीन चार पाँच छः जो भी पड़ा हुआ है आपको वो डाल लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको डालना है एक मोटे ब्लैक स्केच से, आ, क्या डालना है आपको, ब्लैक स्केच से डालना है प्रश्नोत्तर संख्या। क्या डालना है, प्रश्नोत्तर संख्या। मेरी खैर राइटिंग बहुत अच्छी नहीं है। प्रश्नोत्तर संख्या एक, ठीक है। और इससे ऊपर आपको डाल लेना है खंड का, ठीक है। हमेशा याद रखिएगा, मैंने थोड़ा ऊपर कर दिया, आपको ऐसा गलती नहीं करनी है, ठीक है। तो प्रश्नोत्तर संख्या एक खंड का हमने डाल लिया, और खंडका में प्रश्नोत्तर संख्या एक का उत्तर क्या है, ठीक है, एक का क्या है, यहां पे काखा का होना चाहिए, वन टू थ्री है तो आप वन टू थ्री डाल लीजिए। जैसे कि यहां पे फर्स्ट डाला आपने, first, second, third, fourth and आगे बस यहां जितने आ गए हैं बस इतने ही लिखिएगा। मैं उत्तर बताता हूं आपको। छायावादोत्तर गद्य के युग, आ, हाँ युग के लेखक, मतलब यही है कि छायावादोत्तर युग के जो गद्य लेखक हैं आपको उनको बताना है। तो यहां पे सबसे पहले आप पेपर में टिक नहीं करेंगे, पेपर में आ, आप होम एग्जाम में टिक भी कर सकते हैं, लेकिन बोर्ड परीक्षा में ऐसी गलती नहीं करनी है। तो यहां पर आपको छायावादोत्तर में आपके वियोगी हरि सही हो जाते हैं, तो मैं पहले इसमें निशान लगा लेता हूं। वर्ण रत्नाकर के रचनाकार कौन है, यहां पे मॉडल पेपर के साथ सॉल्यूशन के साथ मैं बता रहा हूं आपको, तो शेयर जरूर करना है आपको। वर्ण रत्नाकर के रचनाकार हैं, तो यहां पे वर्ण रत्नाकर के रचनाकार पूछा गया है, तो वर्ण रत्नाकर के रचनाकार जो है वो ज्योतिरीश्वर ठाकुर हैं। क्या है, ज्योतिरीश्वर ठाकुर हैं। लेकिन अब यहां पे क्या है, ये रचना है, रचनाकार यहां पे नहीं है, रचना है। तो वैसे फिलहाल आपकी जानकारी के लिए हमने बता दिया कि ज्योतिरीश्वर ठाकुर जो है वो वर्ण रत्नाकर के क्या हैं, रचनाकार हैं। और यहां पूछ रहा है कि वर्ण रत्नाकर रचना है किस शताब्दी की है, तो यहां पर चौदहवीं शताब्दी आपका आंसर का सही हो जाता। फिर पूछ रहा है कि भारतेंदु युग के निबंधकार कौन हैं, तो यहां पर आपको सिंपल सा भारतेंदु युग के निबंधकार आपको बताना है। भारतेंदु युग के निबंधकार यहां पर बालकृष्ण भट्ट हैं, का वाला यहां पर भी सही हो जाएगा, ठीक है। और आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने पत-, सरस्वती पत्रिका का संपादन कब आरंभ किया था, तो ये 1903 था। यहाँ पे ऑप्शन गलती से मिसप्रिंट हो गया है, 1930 हो गया था, तो यहाँ पर आपका 1903 हो जाएगा। अगर बाय द वे आपके होम एग्जाम है, इस ऐसी त्रुटियां मिलती हैं कक्षा ग्यारह वालों। तो अगर आपको मान लो आपको उत्तर इसमें ऑप्शन ही नहीं है तो ये आपको प्लस पॉइंट दिया जाएगा, ये चेंज करवा दिया जाएगा या फिर इसका अंक आपको मिल जाएगा। फिलहाल यहाँ पर 1903 है तो मिलता जुलता आपको उत्तर टिक कर देना है हमेशा। मान लो 1903 का 1930 हो गया तो हमेशा आप वही टिक कर दें और फिर आगे लिख दें कि 1903 है, आ, यह प्रश्न त्रुटिपूर्ण है, ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चार हो गए, तो मैं चार का यहाँ पर उत्तर उतार लेता हूं। पहले का क्या है, फर्स्ट का हो गया हमारा गा, ठीक है। यहाँ पे देखो फर्स्ट का गा है तो फर्स्ट का गा हो जाएगा क्या, वियोगी हरि, ठीक है। तो यहां पर आप अच्छे से क्या लिखेंगे, अच्छे से वियोगी हरि लिख लेंगे। फिर दूसरे का हमारा आंसर है का, ठीक है। दूसरे का क्या है, दूसरे का हमारा का है चौदहवीं शताब्दी, तो यहां पे का है तो यहां पे आप लिख देंगे चौदहवीं शताब्दी, ठीक है, ठीक, चौदहवीं शताब्दी। और फिर थर्ड में आपका है का बालकृष्ण भट्ट, ठीक है, तो इसमें भी आप का डालेंगे बालकृष्ण भट्ट। और फिर चौथे में आपका है का सन 1903, तो यहां पर भी का डालेंगे 1903 ईस्वी। तो इस प्रकार आप लिख देंगे क्या उत्तर, इस प्रकार आप अपने उत्तर लिख देंगे। फिर अब हम आपको ले चलते हैं, कहां पे ले चलते हैं, हम आपको ले चलते हैं अब अगले पेज पे। तो अगला पेज देखो क्या है। तो वो तो तरीका हमने आपको जो बताया है, ये आपको ऑब्जेक्टिव लिखने का तरीका हमने बताया है। आप ऐसे भी लिख सकते हैं और ऊपर प्रश्नोत्तर संख्या डाल के हर एक के नीचे, लेकिन ऐसा तरीका आपका सही रहेगा, ठीक है, पेपर के हिसाब से। इस तरीके से आपको ऑब्जेक्टिव करना है। अब अब हम आपको ऑब्जेक्टिव हल करा देते हैं पूरे मॉडल पेपर के, और ये मॉडल पेपर डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक है जहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। प्लेग की चुड़ैल की आ, क्या पूछ रहा है, प्लेग की चुड़ैल, हाँ, किस विधा की रचना है, ठीक है। यहां प्लेग की चुड़ैल किस विधा की रचना है, तो आप क्या लिखेंगे कि प्लेग की चुड़ैल जो है वो कहानी है। यहां पर गा वाला ऑप्शन आपका सही है। प्रयोगवादी कवि हैं, तो ये आप जानते हैं हमेशा प्रयोगवादी आ, गिरिजा कुमार माथुर हैं। अज्ञेय भी आपके प्रयोगवादी हैं, तो आप हमेशा अज्ञेय को भी ध्यान रखना। जो भी तार सप्तक के कवि हैं वैसा प्रयोगवादी कवि कहलाते हैं। भक्ति काल की रचना कौन सी है, ठीक है, यहां पर दो से, यहां पे अब यहां प्रश्नोत्तर संख्या दो फर्स्ट सेकंड थर्ड ये चल रहा है, ऐसे यहां पे टाइपिंग मिस्टेक है, बाकी फर्स्ट सेकंड थर्ड चल रहा है। प्रयोगवादी कवि हो गया, भक्ति काल की रचना है, तो भक्ति काल की साकेत तो है नहीं। देखो साकेत कहाँ की है, द्विवेदी युग की है। और आपकी लहर कहाँ की है, छायावादी की है, ठीक है, लहर छायावादी युग की है। प्रेम माधुरी आपकी भारतेंदु युग की है, प्रेम माधुरी आपकी भारतेंदु युग की है।
तो जो आपका राइट आंसर है वो क्या है? यहां पर जो आपका राइट आंसर है विनय पत्रिका। विनय पत्रिका किसकी है? ये तुलसीदास की है, और तुलसीदास जिस युग में रहे उसको हम कहेंगे भक्ति काल। ठीक है, तुलसीदास जहां पर रहे वो भक्ति काल कहलाता है। रीतिकाल का दूसरा नाम श्रृंगार काल है, आप हमेशा याद रखिएगा, रीतिकाल का दूसरा नाम है श्रृंगार काल। ठीक है, श्रृंगार काल विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने इसका नाम दिया था। किसने नाम दिया? अगर ये प्रश्न कभी आता है कि किसने नाम दिया, यानी रीतिकाल को, रीतिकाल का नाम जो है किसने नाम दिया, श्रृंगार काल, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? आपका उत्तर हो जाएगा विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। क्या होगा? विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, आप इसका उत्तर लगा देंगे। अब अगला प्रश्न फिर पूछ रहा है चौथा। चौथा प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सगुण भक्ति शाखा से संबंधित नहीं है? तो देखो आ, सूरदास आपके सगुण हैं, कृष्ण की उपासना करते हैं, मीराबाई सगुण है, कृष्ण की उपासना करते हैं, और तुलसीदास राम की उपासना करती हैं, सगुण है। तो जायसी क्या है? ये निर्गुण है, और निर्गुण में भी सूफी, सूफी संत हैं। ठीक है, सू, सूफी संत हैं, और ये प्रेमाख्यानक सूफी काव्य परंपरा के प्रतिनिधि कवि हैं। अज्ञेय की रचना नहीं है, यानी ये आपका दसवां क्वेश्चन है, यानी यहाँ पे फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, अज्ञेय की रचना नहीं है। हरी घास पर क्षण भर ये अज्ञेय की है, सुनहले शैवाल अज्ञेय की है, और आंगन के पार द्वार है। दूध बतासा नहीं है क्योंकि ये सोहनलाल द्विवेदी की है, सोहनलाल द्विवेदी की है। ठीक है, ठीक है, अब ये आपके ऑब्जेक्टिव हुए कंप्लीट। अब हम आपको बता दें कि कैसे, अब आपको कॉपी में लिख के हम बता देते हैं कि कैसे आपको लिखना है पद्यांश और गद्यांश आधारित प्रश्नोत्तर। चलिए अगले पेज पे चलते हैं। तो आपके ऑब्जेक्टिव जितने थे वो एक एक नंबर के थे। अब हम आ गए हैं गद्यांश आधारित प्रश्नोत्तर पर। चलते हैं हम कॉपी की ओर। कॉपी पे आ जाते हैं। कॉपी पे हम ले लेते हैं दूसरा पेज। दूसरा पेज लेने के बाद हम वही काम करेंगे, हाशिया खींच लेंगे। हाशिया हमने लिया है खींच, और अब हम डालते हैं प्रश्नोत्तर संख्या। यहां पर कौन से डालेंगे? प्रश्नोत्तर संख्या डालेंगे तीन। ठीक है, यहां पे आप देखेंगे तीन है प्रश्नोत्तर संख्या, तो हम यहां पर प्रश्नोत्तर संख्या कौन सी डालते हैं? तीन। तो यहां बहुत सुंदर ढंग से आप डालेंगे प्रश्नोत्तर, ठीक है, तीन डालेंगे, और यहां पे आराम से पटरी से आप अंडरलाइन करेंगे ताकि सुंदर हो जाए। ठीक है, अब यहां पर दिया है गद्यांश। ठीक, तो आप थोड़ा सा यहां पर गद्यांश क्या डालेंगे? संकेत डाल देंगे। ठीक है, संकेत डाल देंगे। संकेत कैसे डालेंगे? मान लो आप पहला गद्यांश कर रहे हैं, पहला, दो गद्यांश होते हैं ना, पहला और अथवा करके दूसरा होता है। तो आप मान लो गद्यांश डाल रहे हैं, तो गद्यांश में नंबर तो है नहीं, काखा नहीं होता क्योंकि अथवा करके होता, तो आप डालेंगे गद्यांश में संकेत। यह समय, अब जैसे लिखा है कि यह समय ऐसा है कि उन्नति की मानो घुड़दौड़ रही हो। ठीक है, तो यह समय, ऐसे करेंगे फिर डॉट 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 करके, और ये कौन सी बात कही है जहां पे ये अंत हो रहा है, कौन सी बात कही है, ठीक। अब आप इतना लिख देंगे, ये संकेत आपने लिख लिया। संकेत के बाद ये कहता है कि प्रश्नोत्तर, प्रश्नों के उत्तर दीजिए, लिखा है तो आप लिखिए यहां पर ऐसे जैसे लिखा जाता है, आप आराम से यहां पर डालिए फर्स्ट, प्रश्नोत्तर संख्या तीन का फर्स्ट, ठीक है, ऐसे तीन डाला और फिर तीन का फर्स्ट डाल रहे हैं, ठीक है। तो तीन का फर्स्ट में आप डालेंगे तो यहां पर कह रहा है, क्या कह रहा है कि रेखा ऊपर एक गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम, तो आपको ऐसे डालना है, देखो पाठ का नाम, ठीक, आराम से डालिएगा पाठ का नाम और फिर शीर्षक का नाम, ठीक है, यही तो है लेखक का नाम, तो दूसरी डाल देंगे हेडिंग लेखक का नाम। बहुत जल्दी नहीं करना है, बहुत आराम से लिखना है, इतना लिखना है औसतन, ना तो जल्दी हो ना तेज हो। तो पाठ का नाम आपका कौन सा है, ये ये समय ऐसा है अंग्रेज, फारसीसी, तादि, तुर्की, आप इसको पहचान गए होंगे, आप इसको पहचान गए होंगे कि ये कहां से आया है। तो ये आपका है भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है, आपका भारतेंदु हरिश्चंद्र का। चूंकि ये छोटे-छोटे क्वेश्चन है इसलिए यहां पर स्पेलिंग की मिस्टेक भी आपको नहीं करनी। तो पाठ का नाम आप लिखेंगे आराम से, भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है, भारत वर्षोन्नति कैसे हो सकती है, ठीक है। अब चूंकि बच्चे बहुत सारे ये करते हैं कि अब ऐसे जल्दी जल्दी लिख देते हैं लेकिन ऊपर शिरोरेखा नहीं खींचते हैं ये वाली, तो यहां पर भी प्रॉब्लम है कि आप शिरोरेखा आराम से खींचिए, नहीं तो दिक्कत ये हो जाएगी कि आपका राइटिंग का एक नंबर कट सकता है, ठीक है। अब यहां लेखक का नाम भारतेंदु हरिश्चंद्र, क्या लिखेंगे, भारतेंदु हरिश्चंद्र, बस ऐसे कर लेना है। अब हम आपको पूरे क्वेश्चंस हल करा देते हैं, ये हमने लिखने का तरीका बताया है आपको। सेकंड क्वेश्चन भी ऐसे, कॉपी कैसे लिखी जाती है ऑलरेडी बोर्ड वाली हमने डाल दी है और एक बार फिर डाल देंगे, आगे आपको मिल जाएगी। लेकिन ये तरीका आपको पेपर हल करने का बताते हैं, फुल सॉल्यूशन आपको पेपर का देंगे, लेकिन उससे पहले हम जगह जगह पर आपको लिखने का तरीका बताते रहेंगे। सेकेंड, थर्ड, फोर्थ ऐसे ही डालते यहां पर चले जाएंगे आप, ठीक है। इस गद्यांश का हल करने का तरीका यही है कि आप जो है आराम से आराम से इसको पूरा का पूरा पढ़िए, ठीक है, पूरा आराम से पढ़िए, फिर जो है प्रश्न पढ़िए। अब कहता है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। ये समय ऐसा है जो पीछे रह जाएगा, फिर कोटि उपाय आ, किए भी आगे न बढ़े, बढ़ सकेगा। तो आप यहां देखेंगे प्रस्तुत रेखांकित अंश में भारतेंदु हरिश्चंद्र जी भारतीयों को और व्यक्तियों को समझा, भारतीय व्यक्तियों को समझाते हुए कहते हैं कि यह ऐसा समय चल रहा है, यह प्रगति का समय है, यह उन्नति का समय है। यदि इसमें जो व्यक्ति इस उन्नति की घुड़दौड़ में पीछे रह जाएगा वो कोटि मतलब करोड़ों उपाय करेगा फिर भी आगे नहीं बढ़ पाएगा। इस लूट में, इस बरसात में भी जिसके सिर पर कमबख्ती का छाता और आंखों में मूर्खता की पट्टी बंधी रहे उन पर ईश्वर का कोप ही कहना चाहिए। यानी इस जहां पर उन्नति की भरमार है, जहां पर तमाम अवसर आपको मिल रहे हैं, यदि आप इन अवसरों से भी चूक गए, यानी जब पचास हजार वैकेंसी आई और आप चूक गए तो क्या है कि अगर इन अवसरों से भी आप चूक गए, आंखों में और बुद्धि में यदि आपके मूर्खता है और आंखों पर पट्टी बंधी हुई है, बुद्धिहीनता आप में समाई हुई है, तो इसको आपका दुर्भाग्य ही कहेंगे, क्योंकि तमाम अवसर इस समय हैं और आप उन अवसरों को ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाइए। इस पंक्ति के माध्यम से लेखक ने कौन सी बात बताई है, ठीक है, तो इस पंक्ति इस पंक्ति के माध्यम से लेखक ने ये बात बताई है। ये प्रश्न ही है यहाँ पर हो गया है, लेकिन ये प्रश्न नीचे हैं, पांच प्रश्न हैं आपके, ये प्रश्न फालतू हो गया। तो इस पंक्ति के माध्यम से लेखक ने क्या बात बताई है, ठीक है, तो इस पंक्ति के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहता है, तो इस पंक्ति के माध्यम से लेखक ये कहना चाहता है कि जो लोग आज भी अंधविश्वासों में जकड़े हुए हैं वह स्वावलंबी बने। यदि स्वावलंबी नहीं बनेंगे, अवसर का लाभ नहीं उठाएंगे, तो इसका मतलब है वह कहीं ना कहीं पीछे अवश्य रह जाएंगे। ठीक है, फिर अगले प्रश्न में कहता लेखक ने कहा के निवासियों को जापानी टट्टुओं की संज्ञा दी है। ठीक, तो भारतवासियों को, है ना, लेखक ने जापान के निवासियों को जापानी टट्टुओं की संज्ञा दी है क्योंकि वह अधिक शक्तिशाली नहीं होते, फिर भी अपनी उन्नति के लिए वह प्रयत्नशील हैं। ठीक, जापानी टट्टू, अब जापानी टट्टू किसे कहा? जापानियों को ही कहा है, उन्हीं को संज्ञा दी है। ठीक है, तो जापानी टट्टुओं की संज्ञा कहाँ के निवासियों को दी है? तो जापान के निवासियों को दी है जापानी टट्टू। ठीक, यहां पर देखिए, इनको औरों को जाने दीजिए, आप जापानी टट्टुओं को हाँफते हुए दौड़ते देख करके भी लाज नहीं आती। यानी जापान के छोटे छोटे लोग जो हैं तुमसे कम डील डौल में हैं, फिर भी बहुत उन्नति करते हैं, ऐसा भारतेंदु जी का मानना है। प्रस्तुत गद्यांश के माध्यम से लेखक ने भारतीयों को क्या सुझाव दिया है? देखिए, इसमें भारतीयों को सुझाव दिया है कि जब छोटे छोटे देश अपने विकास में लगे हुए हैं, अपने तमाम उन्नति कर रहे हैं, प्रगति कर रहे हैं, तमाम अवसरों का लाभ उठा रहे हैं, तो आपको भी पूरा का पूरा प्रयास करना चाहिए और लाभ उठाना चाहिए। उस समय हिंदू काठियावाड़ी खाली खड़े खड़े टाप से मिट्टी खोदते।
हैं, ठीक है, खोदते हैं। तो यहाँ पर इसका, इसमें कहा गया है कि इस पंक्ति, ये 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 यही पंक्ति है, ये ये जो, ये यहाँ पर क्वेश्चन यहाँ पर लगा लीजिए, यहाँ पर है इस पंक्ति का क्या आशय है, इस पंक्ति का क्या आशय, मैं आपको जब पेपर दूंगा तो ये सही करके दूंगा, ठीक है। इस पंक्ति का क्या आशय है, तो देखिए इस पंक्ति के माध्यम से भारतीय, भारतेंदु जी ने भारतीयों की जो अकर्मण्यता है, ठीक है, अकर्मण्यता और उदासीन प्रवृत्ति से क्षुब्ध होकर के, दुखी होकर के कहा कि संसार के सभी देश उन्नति कर रहे हैं, आगे बढ़ते जा रहे हैं और हम भारतवासी अपने स्थान पर खड़े खड़े पैरों से मिट्टी खोद रहे हैं और कुछ नहीं कर पा रहे हैं। फिर दूसरा है महा भगवान महामहिम मधुसूदन जिस समय कल्पांत में समस्त लोकों का प्रलय बात की बात में कर देते हैं, उस समय अपनी समाधिक अनुरागवती श्री लक्ष्मी को धारण करके उन्हें साथ लेकर क्षीर सागर में अकेले ही विराजते हैं। तो ये आपका कहां से लिया गया? महाकवि माघ का प्रभात वर्णन, ठीक है, ये कहां से लिया गया है? यह महाकवि माघ का प्रभात वर्णन, महाकवि माघ का प्रभात वर्णन और महावीर प्रसाद द्विवेदी इसके लेखक हैं। तो चलते हैं, हमको करना था दो में से एक, ठीक है, गद्यांश पर आधारित किसी एक का देना था अथवा करके, तो हमने एक का आपको हल बता दिया है। अब चलते हैं पद्यांश का, ठीक है, तो पद्यांश पर आधारित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यहां पर पद्यांश दिया है, मेरो मन अनत कहाँ सुख पावे, जैसे उड़ी जहाज को पंछी, फिर जहाज पर आवे, मेरो मन अनत कहाँ सुख पावे। ये कहाँ से लिया गया है? यहाँ पे आपको लिखा ही दिखाई दे रहा है कि ये लिया गया है सूरदास के पद से। कहाँ से लिया गया है? सूरदास के पद से, ठीक है। जैसे जैसे आपने प्रश्नोत्तर संख्या तीन की थी, वैसे यहाँ पर चार डाल लेना है आगे, और ठीक उसी प्रकार संकेत आपको पद्यांश का दे देना होगा आपको, और फिर फर्स्ट सेकंड तक करके ऐसे ही पाठ का नाम, शीर्षक का नाम जो पूछ रहा है वो आपको लिख देना होगा, ठीक। तो यहाँ पर उपयुक्त पद्यांश के शीर्षक का नाम और कवि का नाम, शीर्षक का नाम देखो कवि तो आपके सूरदास हो गए, शीर्षक का नाम लिखेंगे आ, विनय, विनय, शीर्षक का नाम क्या लिखेंगे? विनय, और फिर ब्रैकेट में आप लिख देंगे सूरदास, सूरदास कृत सूरसागर से, सूरसागर से उद्धृत, ऐसे लिख देंगे, ठीक है। सूर सूरदास कृत सूरसागर से उद्धृत विनय शीर्षक, ऐसे लिख देंगे आप। फिर क्या रेखांकित अंश की व्याख्या, तो ये यहां पर कहते हैं कि मेरा मन अनंत माने होता है दूसरी जगह। सूरदास कहते हैं कि श्री कृष्ण को छोड़कर मेरा मन कहीं और सुख प्राप्त नहीं कर पाता। जिस प्रकार जहाज पर निवास करने वाला पंछी उड़ जाता है और अपना शिकार करने के बाद पुनः जहाज पर वापस चला आता है। ठीक उसी प्रकार मैं अन्य देवों में तो मन लगाने की चेष्टा करता हूँ, मेरा मन अन्य देवों में ध्यान लगाने की चेष्टा करता है, लेकिन क्या है कि जो श्री कृष्ण रूपी जहाज हैं उनको छोड़कर कहीं नहीं जा पाता, पुनः आकर के श्री कृष्ण में ही रम जाता है। तो ये हो गया। फिर आपका सूरदास की किसकी भक्ति में परम सुख का अनुभव करते हैं, तो आप लिखेंगे श्री कृष्ण की भक्ति में। और जहाज का पक्षी किसे कहा गया है? मन। ठीक है, मन को जहाज का पंछी कहा गया है। सूरदास फिर कहते हैं सूरदास ने भगवान कृष्ण की भक्ति को त्याग कर अन्य देवताओं की भक्ति करने को क्या बताया है? तो समझो, सूरदास ने भगवान कृष्ण की भक्ति को त्याग कर अन्य देवताओं की भक्ति करने को मूर्खता बताया है। क्या बताया है? मूर्खता बताया है। क्योंकि कहा कि सूरदास प्रभु काम धेनु तज छेरी कौन दुहावे, और परम गंग को छाड़ पियासो दुर्मति कूप खनावे, मेरो मन अनत कहाँ सुख पावे। कि जो परम गंगा रूपी श्री कृष्ण को छोड़कर कोई दुर्मत यानी मूर्ख ही होगा जो कूप खोदेगा, गड्ढा खोदेगा, है ना, कुआं खोदेगा। परम गंगा बह रही है तो क्या। अब इसी प्रकार इसी क्रम में दूसरा दूसरा आया है, एक करना है आपको, एक का हल करा दिया हमने। और बालधी विशाल विकराल ज्वाल जाल मानो लंक लीली बेको काल रसना पसारी है, कहां से लिया गया है? ये कवितावली से लिया गया है। और कवितावली के रचयिता कौन है? यहां पर तुलसीदास आपके कवितावली के रचयिता हैं, तुलसीदास। तो तुलसीदास ने लिखा है, कवितावली से लिया गया है। ठीक है, तो ये भी कर लेंगे। अब चलते हैं आपको साहित्यिक परिचय की ओर ले चलते हैं। अब आपके जो प्रश्न आएंगे वो पांचवा प्रश्न होगा कि एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनकी महत्वपूर्ण रचनाओं को लिखिए। ठीक है, 80 शब्दों में आपको जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय देना है। साहित्यिक परिचय कहो या फिर जीवन परिचय कहो, दोनों एक ही चीज है, लेकिन अलग-अलग चीजें हैं। ये भी है, लोग कहते हैं एक ही चीज है, लेकिन ऐसा नहीं है, दोनों अलग-अलग चीजें हैं। देखो, साहित्यिक परिचय में क्या होता है, लेखक का साहित्यिक परिचय देना होता है, जो उसने काम किए होते हैं हिंदी साहित्य के प्रति, उसका परिचय देना होता है। लेकिन जब जीवन परिचय आता है तो उसके केवल जीवन से संबंधित और कृतियों से संबंधित दिया जाता है। अब जिसमें कहा भारतेंदु श्याम सुंदर डॉक्टर संपूर्णानंद। अब कैसे लिखना है आपको साहित्यिक परिचय, एक नमूना हम इसका भी आपको दिखा देते हैं। तो यहां पर हमने देखो दूसरी कॉपी का उदाहरण ले लिया, ये कक्षा 12 का है, लेकिन आपको मैंने समझाने की का प्रयास किया है। यहां पर आप प्रश्नोत्तर न संख्या 5 डाल देंगे, लेखक की जीवनी साहित्यिक परिचय आप डाल देंगे। ठीक है, 5 का का, यहां पे 5 का फर्स्ट सेकंड थर्ड। तो ठीक इसी प्रकार आपको क्या करना है, यहां पे 5 का और फर्स्ट सेकंड थर्ड में से थर्ड चुना गया तो थर्ड लिखेंगे। फिर आप हेडिंग डाल देंगे सिंपल सा जीवन परिचय। जीवन परिचय डालेंगे तो देखो लंबा नहीं लिखा गया है, आज आठ से दस लाइनें, एक दो तीन चार पाँच छः सात लाइनें, बड़ा बड़ा अगर आप लिखते हैं तो सात लाइनें लिख दी गई हैं, बेहतर है आपके लिए सात लाइनें, ठीक है। सात लाइनें यहाँ पर लिख दी गई, ठीक। अब सात लाइनें लिखी गई, सात लाइनों में जीवन परिचय निपटा दिया गया। अब अस्सी शब्दों में लिखना है तो कोई दिक्कत ज़्यादा है नहीं, बहुत ज़्यादा लिखना भी नहीं, लेकिन डेढ़ पेज तो हो जाए। फिर साहित्यिक परिचय आप हेडिंग डाल देंगे, मैं तो चाहूँगा आप ऐसे ही लिखिए हमेशा। साहित्यिक परिचय आपने हेडिंग डाली, फिर आगे चलते हैं। फिर यहाँ पर आप डाल देंगे कृतित्व यानी रचनाएं, या तो कृतित्व हेडिंग डालिए या रचनाएं डालिए। फिर आलोचनात्मक कृतियां या जो भी कृतियां उनकी हैं यहाँ पर डालने के बाद काम खत्म, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना, देखो सात से आठ, आठ लाइन में जीवन परिचय, सात से आठ लाइन में साहित्यिक परिचय लिखने के बाद रचनाएं लिख लीजिए, यानी अठारह लाइनें लगभग आप लिखिए जीवन परिचय साहित्यिक परिचय। इसके बाद जो है आपको क्या करना है, रचनाएं लिख देनी है, बस आपका जीवन परिचय परिपूर्ण हो जाएगा, ठीक है। और दस अंक आपको मिल जाएंगे, पांच पांच एक लेखक का एक कवि का। फिर उसी क्रम में आपको क्या करना है, आ, फिर आएगा अस्सी शब्दों में आपका एक कवि का करिए तो कवि कर देना। और बलिदान अथवा ध्रुव यात्रा कहानी, ये तो समीक्षा ऐसे लिखा जाता सिंपल सा, इसमें कोई डिजाइन नहीं होती है, कुछ भी इसमें नियम नहीं होते हैं, आपको लिखना होता अस्सी शब्दों में। आकाशदीप समय कहानी का आपको प्रमुख पात्रों की चारित्रिक विशेषताएं बताइए, ये सब चीज़ें हम करा चुके हैं, प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, आराम से देखते रहिएगा। कुहासा किरण है, सूतपुत्र है, चतुर्थ अंक की या फिर चरिचित्रण कीजिए, तो ये आपको सिंपल सा हेडिंग डाल के चरिचित्रण कर देना होता है। चरिचित्रण कैसे हेडिंग डालते हैं वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। सपोज that यहाँ, यहाँ पर हमने देखो प्रश्न उत्तर संख्या सात ले रश्मिरथी से खंड काव्य, ये इंटर का हम दिखा रहे हैं आपको, कर्ण का चरिचित्रण। तो अगर कोई चरिचित्रण आपको करना है तो ऐसे हेडिंग डालिए आराम से, थोड़ा सा परिचय, फिर एक दो करके ऐसे हेडिंग डाल दीजिए, बस आपका हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। अब आता है आठवां प्रश्न। आठवां क्या कहता है देखिएगा। प्रश्न आठवां कह रहा है कि आपको दो संस्कृत के गद्यांश सात सात अंक में दिए होते हैं। देखो इसमें आपका दो अंक संदर्भ का और पांच अंक होता है आपका काहे का, पांच अंक आपका होता है अनुवाद का, तो कुल मिला के सात अंक का एक गद्यांश होता है। ठीक ऐसे ही एक सात अंक का पद्यांश आपका होता है। फिर आप इसको क्या करेंगे, इसका हिंदी अनुवाद आराम से कर देंगे। जैसे राष्ट्रभाषा हिंदी प्रचारे संलग्न, तो पहले संदर्भ आप लिखेंगे कि प्रस्तुत पद्यांश सॉरी प्रस्तुत संस्कृत गद्यांश कहाँ से लिया गया है, ये लिख देंगे। फिर इसका लिखेंगे हिंदी अनुवाद, राष्ट्रभाषा हिंदी प्रचारे संलग्न संलग्नम हिंदी साहित्य सम्मेलनम अत्र स्थितम। राष्ट्रभाषा हिंदी के प्रचार में संलग्न हिंदी साहित्य सम्मेलन यहीं स्थित है। अत्रैव माने यहीं पर, चा माने और, और यहीं पर अनेक सहस्त्र संख्या, अनेक हजारों संख्या में देश विदेश विद्यार्थी भी, देश विदेश के विद्यार्थियों के द्वारा परिवृत्ता माने घिरा हुआ, विविध विद्या पारंगत ही है विद्वत वरेण्य विद्वत वरेण्य है, विविध विद्याओं में पारंगत विद्वानों विद्वानों के द्वारा उपशोभित उपशोभित है, सुशोभित है। प्रयाग विश्वविद्यालय प्रयाग विश्वविद्यालय भरद्वाजस्य प्राचीन गुरुकुलस्य, भरद्वाज का प्राचीन गुरुकुल नवीनम रूपम यु, प्राचीन गुरुकुल के नवीन रूप की भांति सुशोभते, शोभित हो रहा है, सुशोभित होता है। स्वतंत्रे अस्मिन भारते प्रत्येकम, स्वतंत्रे अस्मिन, इस स्वतंत्र भारते भारत में प्रत्येकम नागरिकाणाम, प्रत्येक नागरिक को न्याया न्याय प्राप्ति अधिकार घोषणाम एवं कुर्वन्, न्याय प्राप्ति के अधिकार की घोषणा मानो करता हुआ उच्च न्यायालय अस्य नगरस्य प्रतिष्ठां वर्धयत, उच्च न्यायालय इस नगर की प्रतिष्ठा बढ़ाता है। तो ये ऐसे आप हिंदी अनुवाद लिख देंगे, ठीक है। प्रयाग इस पाठ से लिया गया है। फिर आप देखेंगे कि एक पद्यांश दो आएंगे, दो में से आपको एक करना होगा। जैसे आचारा लभते ही आयु, आचारात लभते श्रियम, आचारात कीर्तिमाप्नोतु पुरुषः प्रेत्य च एह च। आचार से यानी आचरण से, सदाचार से लभते ही आयु, मनुष्य आचार सदाचार से ही आयु को प्राप्त करता है। लभते श्रियम, और आचार से ही, आचारात लभते श्रियम, और आचार से ही लक्ष्मी को प्राप्त करता है। आचारात कीर्तिम आपनोत, और आचार से ही यानी सदाचार से ही कीर्ति को प्राप्त करता है। पुरुषः माने पुरुष, प्रेत्य माने परलोक में, इह चा माने और, इह माने यहां, ठीक है, यहां पर और परलोक में दोनों जगह, ठीक। तो ऐसे कर देंगे, संदर्भ भी इसका डाल देंगे हेडिंग, तो तो जानते हो आपको। फिर यहां पर दो प्रश्न आपके दिए होंगे संस्कृत वाले, इनको दो का, दो प्रश्नों का चार दिए होंगे, दो का आपको चार अंकों में सीधा सा दो का ही उत्तर आपको देना होगा। तो दो का उत्तर आपको आराम से लिख देना है, कुछ इसमें नहीं है। फिर आपका आएगा हास्य रस और भयानक रस का स्थायी भाव परिभाषा उदाहरण सहित, वो मैं आपको दिखा देता हूं कैसे लिखना है। संस्कृत के गद्यांश पद्यांश भी आप उसी तरह हेडिंग डाल देंगे, देखो प्रश्नोत्तर संख्या डाल के और ऐसे श्लोक का संकेत देकर के संदर्भ, और फिर यहाँ पर हिंदी अनुवाद ऐसे डाल के आप हिंदी अनुवाद करेंगे। अब आपको रस कैसे लिखना है वो बताते हैं। अब यहाँ पर देखिएगा करुण रस है, यहाँ पर सपोज that फिलहाल आपको हास्य रस का दिया गया है पेपर में, तो परिभाषा आप लिख देंगे, फिर उदाहरण एक लिखेंगे, फिर स्पष्टीकरण लिख देंगे। स्पष्टीकरण लिखने से आपके नंबर एक को नहीं कटेंगे, अगर आप स्पष्टीकरण नहीं लिखते तो आप जानें।
फिर उसी प्रकार अलंकार परिभाषा और उदाहरण लिखना है जो पूछा जा रहा है। फिर उसी प्रकार रोला छंद आपको छंद लिखना, जो भी छंद आपको लक्षण और उदाहरण ऐसे लिख के आपको मात्राएं निकाल देनी है। अगर ये मात्राएं नहीं निकालते हो तो एक नंबर कटने का डर रहता है। तो ये आपका रहा, आ, ये आपका क्या रहा, रस, छंद और अलंकार। यहां पर मान लो हास्य रस का है तो हास्य रस का आप लिखिए, अनुप्रास का है तो ऐसे, चौपाई है तो चौपाई लिखिए। छंद पूरे पढ़ाए जा चुके हैं, प्लेलिस्ट में आपके पड़े हुए हैं। अब चलते हैं अगले पेज पे। अगले पेज पे क्या है, अगले पेज पे आपका आएगा आ, कि भैया आप क्या करें, ये पर्यावरण प्रदूषण पे लिखिए, भारत में भ्रष्टाचार की समस्या, आतंकवाद की समस्या। बहुत सारे बच्चों का प्रश्न है कि कितने पेज में लिखें। देखिए तीन से लेकर के चार पेज के मध्य में आपको ये लिखना है निबंध, नहीं तो आपको नौ अंक मिल रहे हैं भैया। दो अंक यहाँ पर रूपरेखा के और सात अंक आपको मिल रहे हैं काहे के, निबंध लिखने के। तो रूपरेखा आप जरूर लिखें। क्या रूपरेखा, इसका कितना अंक मिलता है, दो अंक। अब रूपरेखा क्या है आपको मैं दिखा देता हूं कि रूपरेखा क्या है और इसे कैसे लिखते हैं। ठीक है, चलिए मैं रूपरेखा आपको दिखा देता हूं। तो ये रहा आपका रूपरेखा। जैसे ये हमने आप जनसंख्या पर निबंध लिखा तो यहाँ पे रूपरेखा ऐसे बनाएंगे, हेडिंग्स जो डाली जाती है रूपरेखा आपकी है, तो ये हेडिंग्स आप डाल देंगे, रूपरेखा आपकी बन गई। ठीक है, फिर प्रस्तावना वगैरह वही हेडिंग डाल के आपको लिख देना होगा। ठीक है, तो ये निबंध लेखन हो गया आपका। फिर हो गया प्रेजते का संधि विच्छेद क्या है, तो यहां पर हो जाएगा आपका प्राधन एजते। तो ऐसे ही उत्तर यहां पर संधि विच्छेद का भी लिख देना है, कुछ खास नहीं है, जैसे हमने ऑब्जेक्टिव लिखने बताए हैं ऐसे लिख देना है आपको। तो प्रायजते हो जाएगा प्रेजते। सज्जना का सतजना हो जाएगा, ठीक है, सतजना हो जाएगा यहां पर आ वाला। और नीलोत्पलम का नीलम च तत्उत्पलम, ये कर्मधारय समास आपका हो जाएगा। और यथा कामम का हो जाएगा अव्ययी भाव समास, ठीक है, अव्ययी भाव हो जाएगा। जब भी आपको ऐसा प्रश्न दिखाई दे तो आप सबसे पहले एक काम करिएगा, यहां पर प्रथम पुरुष, ठीक है, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष लिख लीजिएगा, और यहां पर एक वचन, द्विवचन और बहुवचन लिख लीजिए, और लोट लकार हो जाएगा। तो यहां पा धातु निकाल लिया आपने, अब लोट लकार आपको निकालना है तो कैसे निकालेंगे, पिबतु, पिबताम, पिबंतु, ठीक है, पिबंतु, पिब, पिबतम और पिबत, ठीक, पिबत रूप यहां पर हमारा आ गया। तो ये क्या है, पिबत रूप हमारा आ गया। तो पिबत रूप ही तो पूछा गया, यहां पूछा गया पिबत और स्थास्यामा। पिबत का पहले बता देते, फिर स्थास्यामा का भी बताते हैं। पिबत का क्या हो जाएगा बताइए, तो ये हो गया पाधातु लोट लकार मध्यम पुरुष बहुवचन, ठीक है, पाधातु लोट लकार मध्यम पुरुष क्या हुआ? पा धातु लोट लकार मध्यम पुरुष बहुवचन, ठीक है, यह पिबत रूप आपका हो गया। फिर स्थास्यामा है, स्थास्यामा में भी लिट लकार में चला जाएगा, ठीक है, तो स्थास्यामा का हो जाएगा लिट लकार, यही बता देते हैं, स्थास्यामा का हो जाएगा लिट लकार, ठीक है, लिट लकार और स्था धातु, स्था धातु हो जाएगा, लिट लकार हो जाएगा और उत्तम पुरुष हो जाएगा, उत्तम पुरुष हो जाएगा, बहुवचन हो जाएगा, ठीक है। लिट लकार, स्था धातु लिट लकार उत्तम पुरुष बहुवचन का रूप स्थास्यामः बनेगा। नयेह रूप होता है, नयेह विधिलिंग लकार मध्यम पुरुष एक वचन का, तो यहां पर लगा लीजिए नये होता है, एक ही मात्रा लगी हो तो आप विधिलिंग समझ जाइए, ठीक है। फिर पठिष्यसि रूप होता है, पठिष्यसि, तो पहली बात तो शा लगा है तो लिट लकार हो गया, तो लिट लकार में हो गया तो मध्यम पुरुष का एक वचन का, तो यही हो जाएगा और ऑप्शन पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। पठिष्यत पठिष्यता पठिष्यन्ति पठिष्यसि, ठीक है, तो लिट लकार मध्यम पुरुष एक वचन, ठीक है, जैसे हमने बताया था उसमें वैसे होगा, ठीक। अब अगला देखते हैं, उसके ही ऑप्शन है। फिर नीत्वा में शब्द में प्रत्यय क्या हो जाएगा? नी धातु कत्वा प्रत्यय, ठीक है, नी धातु आपकी है और कत्वा प्रत्यय है। महत्व में, महत धातु में आपका कौन सा प्रत्यय लगेगा? त्वा शब्द लगेगा। महत में क्या लगेगा? त्वा लगेगा, तो आपका चा सही हो जाएगा। फिर रेखांकित पदों में आपको क्या ढूंढना होगा? रेखांकित अंश में आपको नियम निर्देश पूर्वक विभक्ति का उल्लेख करना होगा। तो वो भी तरीका हम थोड़ा सा आपको बता देते हैं कि भाई विभक्ति का उल्लेख आप कैसे करेंगे, है ना। उल्लेख ऐसे करेंगे, आ, जैसे मान लो कि लिखा है कि पुष्पम परितः भ्रमराः सन्ति, ठीक है, पुष्पम परितः भ्रमराः सन्ति। तो आप यहां देखो, जैसे यहां पर कहा गया मोहनः पादेन खंजः, और यहां पर लिखा है नरेशा अक्षणा काणा, तो बात वही है, मोहना पादेन खंजा ऐसे लिख दिया। फिर नियम आपको लिखना है, ये नांग विकारा सूत्र से तृतीया विभक्ति है, करण कारक है, ठीक, ऐसे ही लिखना है आपको। तो यहां पे लिखा पुष्पम परितः भ्रमराः संति, तो आप लिखना क्या लिखेंगे? पुष्पम में द्वितीया विभक्ति, विभक्ति और नियम, तो विभक्ति लिखिएगा, विभक्ति कौन सी है यहां पर? द्वितीया हो जाएगी, द्वितीया विभक्ति हो गई। और लेकिन फिर पूछ रहा है कि एक नियम बताइए, तो अभिता परिता समयानिक्सा, आप नियम हेडिंग डाल के अभिता परिता समयानिक्सा हा प्रतियोगी सूत्र से यहां पर कर्मकारक है, ठीक है। छात्रेषु अनिलः श्रेष्ठा यतश्च निर्धारणम, छा, छात्रेषु में सप्तमी विभक्ति है, सप्तमी ठीक है, और यतश्च निर्धारणम सूत्र से है। और नरेश अक्षणा काणा तो अभी हमने बता दिया, यनांग विकारा से तृतीया विभक्ति है अक्षणा में, ठीक, तो ये होगा। फिर आ गया संस्कृत का अनुवाद आपको करना है, तो सिंपल सा एक दो तीन चार डाल के जैसे अनुवाद करना, जिसका जो करना है वो लिख देने, इतना तो आपको पता ही है। तो लिखा है संसार में सभी लोग सुख चाहते हैं, तो संसारे सर्वाः सर्वे जनाः, संसारे सर्वे जनाः सुखम इच्छन्ति। श्री कृष्ण योगेश्वर थे, श्री कृष्ण योगेश्वरः आसीत्। मेरे विद्यालय के पास एक वाटिका है, मम विद्यालयम निकषा एकः वाटिका अस्ति। ठीक है, तुम क्या चाहते हो, त्वम किम इच्छसि, हो गया। तो आप इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। मैंने आपको बता दिया है कैसे आपको करना है ये पेपर। आपकी देखिए प्लेलिस्ट बनी हुई है, प्लेलिस्ट 2023 के लिए बनी बनी हुई है। आप आराम से तैयारी कीजिए, ए टू जेड चीज़ें आपको मिल जाएंगी। आपको पूरी व्याकरण, साहित्यिक हिंदी, सामान्य हिंदी सब कुछ पड़ा हुआ है। आपको हम अर्धवार्षिक का भी मॉडल पेपर दे देंगे और ये हमने वार्षिक का दे ही दिया है आपको। तो अर्धवार्षिक के लिए तैयार रहिए, मैं आपको दे दूंगा। आप।